है वास्टाप गाइस दिसी रिटेश एंड वेल्कम बैक टू अनधर वीडियो फॉटो बनाने वाले हैं जो कि बेसिकली वाटर पे डिपेंड रहेगा एंड इस फोटो को बनाने के लिए आपको सिर्फ इस तरीके से फोटो लेना है कि जिसमें सिर्फ आप अपने हातों की त तो प्लीज चैन को सब्सक्राइब कर देना है अगर अब अभी तक मैंने चैन के बेल आक्र को नहीं दबाया तो फ्रेंड उसे भी दबा दीजिए तो चलिए फ्रेंड वीडियो को सुरू करते हैं अगर सबसे पहले हम बैग्राउंड एप्लिकिशन को ओपन करेंगे इसमें अपना जो मॉडल का फोटो है उसे इंपोर्ट कर लेंगे तो यहां पर मारा फोटो आ चुका है अब इसमें से मैं जो अपना फोटो है सबसे पहले क्रॉप कर दोंगा एंड मैं इसे कर दोंगा यहां से डन अब डन करने के बाद मैं एक्टर पार्ट को एरेज करोंगा सो इसके लिए मैं यहाँ यापर मैजिक टूल का यूज करोंगा अब यहाँ चीज और निवाल कि सालता जा रहा तो तो मैं देखिए इस तरीके से अपने सारे बैग्राउंड को एरेज कर लूँगा तो यहां से हो चुका है एंड अब मैं इसे पीछे से करूँगा पीछे से भी हो चुका है गाइस तो इस तरीके से यह बहुत ही इजी टूल है तो अगर आपको इस एप्लिकेशन का लिंक चीए तो आपको इसे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो कुछ इस तरीके से इसे एरेज कर देंगे यहां से एंड गैज इसके बाद हम मैनुवल आप्शन को स्लेट करेंगे मैनुवल का साइच बढ़ा देंगे और अब हम इस तरीके से इसे एरेज कर देंगे इंड गैज इसके बाद आप इनके हातों को भी एरेज कर देंगे क्योंकि अगर आपने फोटो में देखा हो तो वहां पर हात नहीं है हमारे हातों की जगा ही वाटर आ चुका है देखिए मैं इस तरीके से अपने हातों को भी यहां से एरेज कर दूँगा आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैक्राउंड ने परफेक्टली रिमूव हो चुका है और हमारे हात भी यहां से मिट चुके है तो इसके बाद मैं इसे यहां से done करूँगा and मैं अब इसमें smoothness दूँगा लगबग 3% की and मैं इसे यहां से कर दूँगा guys save अब save करने के बाद सबसे हम अपनी gallery में जाएंगे guys इसके बाद दूसरा step हमारा यह है कि हम अपनी जो background को है send करके open कर लेंगे pixart application में so guys यहां पर हमारा background open हो चुका है अब सबसे पहले आप क्या करेंगे यहां से add photo पे click करेंगे and guys यहां से आपको यह वाला जो png है अपने background में लगा देना है तो यह जो water का png अपने background में लगा देंगे and इससे आप यहां से कर देंगे guys done and guys इसके बाद अब आपको add photo पे click करना है and अभी जो हमने अपना model का background erase किया था उसे यहां पर add कर लेंगे सबसे पहले आप इसकी position को कर लेंगे set लगबग यहां पर and guys इसके बाद आप यहां से आ जाएंगे effects में effects में आने के बाद आप colors colors में आने के बाद colorize colorize में आपको red color select कर लेंगे इसे कर दिना multiply and extra part को अब हम यहां से erase करेंगे तो सबसे पहले आप इसकी hardness को बढ़ा लेंगे brush की and अब हम इसे erase करेंगे कुछ इस तरीके से so guys अब हम इसे यहां से कर देंगे done, done करने के बाद दुबारा से done and guys इसके बाद आपको यहां से again done कर देना है, so guys इसके बाद आजाएंगे यहां से beautify tool में यहां पर आप smooth पर click करेंगे and smooth पर click करने के बाद इसने automatically skin को smooth कर दिया तो आप देख सकते हैं, मैं इसे यहां से कर दूँगा guys done करने के बाद आप आप यहां पर हाथ हो की तरफ देखें तो हमारा हाथ जो है वो एरेज है इसके लिए आपको क्या करना होगा इसके लिए आपको टूल्स में आ जाना है तूल्स में आने के बाद आपको क्लॉन का अब क्लॉन क्या करेंगे हम अपने यहां पर कपड़ों को क कर दूँगा एंड मैं अब इसे देखे क्लोनिंग यहां पर सुरू करने वाला हूं तो कुछ इस तरीके से आप इसकी क्लोनिंग कर देंगे जो चीज जहां पर ले जा नहीं बिल्कुल आपको उसको उसी के सामने रखना है तो कुछ इस तरीके से द्वारा रख देंगे मैं कर देंगे डन करने के बाद आपको क्या करना है सबसे पहले आपको एड़ फोड़ो पर क्लिक करना है यहां से आपको एक वाटर का पी एंजी जो है वो लगाना है अपने हाथों में तो सबसे पहले आप इसके साइज को बढ़ा कर लेंगे इसके बद आपको एड़जस्ट पर क्लिक करके या इसकी जो क्लेरिटी वो पूरी कर देनी है वाटर की जिससे की वाटर हमारा पूरा हाइलाइट हो सके और आपको हाइलाइट्स भी इसके हलके से बढ़ा देंगे तो इसे आप यहां से कर देंगे काईस डन करने के बाद आप दोबारा से एड़ फोटो पर क्लिक करेंगे हम दूसरा वाटर का पी एंजी लेके आएंगे तो हमारा दूसरा वाटर का पी एंजी यह है और इसे हम अब दूसरे हाथ पर सेट करेंगे पहले कुछ इस तरीके से तो आप इसे पहले ब्लेंड करके स्क्रीन क आप देख सकते हैं कि अभी फोटो हमारा अभी वैसन नहीं बनाए जैसे की बनना चाहिए इसके लिए हम दोबारा से दिखिए एंड फोटो में क्लिक करेंगे और यहां पर समसे पहले मैं इसमें एक हेर बनाने आते हैं तो अच्छी बात है वरना बने बने हेर भी खिए जाँ बढ़ा देंगे कि हैंड इसी आप यहां से करते हैं घ्रिंडू अब आपको क्या करना है आपको यहां पर ठोड़ा ध्यान देना वहां वकर फोटो बहुति रियल दिखाने के लिए सबसे पहले एफ्टेस क्लिक करेंगे यहां earliest filter स्ब फिल्टर में आने जाए आपको यहां से मर्ज इसके बाद आप यहां से आ जाएंगे MV4 और इसके जो फेड है आपको हलका सा कम कर देना है अभी यह जो फोटो है आपका रियल नहीं लगेगा क्योंकि हमें इसमें अभी color grading नहीं की है तो उसके लिए हम draw tool में आके सबसे पहले photo कर देंगे save and इसे open कर लेंगे lightroom application में तो guys यहां पर मैं lightroom application open हो चुकिए तो सबसे पहले आप यहां पर आजाएंगे color tool में and guys color tool में आपको क्या करना है guys यहां पर आगर सबसे पहले अगर आप देखें अगर आपका चाहई जादा bright है तो उसे आप luminance को कर देगे कम जैसे की मेरा है आप जादा bright है अगर आपका चाहई कम ब्राइट है तो आप उसकी luminance बढ़ा देंगे तो इसके बाद मैं यहां पर blue color को लेट करके जो इसकी हुँ है इसे करूँगा हलकी सी कम एंड यहाँ पर इसकी लूमिनियन्स और सैचुरेशन को हलका सहलका सा यहाँ से मैं बढ़ा दूँगा कैस इसके बाद हम इस यहाँ से कर देंगे डन एंड इसके बाद आपको क्या करना है सबसे पहले इसके बाद आपको इस फोटो के जो सैडोज है वो हलके से कम कर देंगे इसके वाइट्स को आप हलका सा बढ़ाएंगे लेकिन ब्लैक्स को कम कर देंगे इसके बाद आप इसके हाइलाइट्स को भी हलका सा बढ़ा देंगे इसके बाद लास्ट आप विगनेट टूल का याप यूज करेंगे सबसे बहले आप इस फोटो की clarity को हलका सा बढ़ाएंगे एंड इससे विगनेट हलका सा दे देंगे तो देखेंगे कि फोटो में थोड़ा सा real look आ गया है तो आप देखेंगे हमारा पहले जो फोटो था कुछ इस तरीके से था एंड पिक्सार्ट में आने के बाद हमारा फोटो कुछ इस तरीके से हो चुका है इसके बाद आप यहां से 3.0 पे क्लिक करके इसे save to device कर देंगे और आपको फोटो गैलरी में save हो जाएगा आपको इस वीडियो पसंद आएगी अगर फैंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करना साथ ही आगर आप चैनल के लिए एक नई यूज देने तो फ्ली चैनल को subscribe करना and guys, मैं वेलता हूँ आपसे के लिए वीडियो में तब तक के लिए बाई-बाई and थैक्स पर वाचिंग